गुजरी हुई ज़िंदगी को कभी याद न कर, तकदीर में जो लिखा है उसकी फरियाद न कर, जो होगा वो होकर रहेगा, तू कल की फ़िक्र में अपनी आज की हंसी बर्बाद न कर। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है बारह अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे सत्रह करेन्ट अफेयर्स क्वेश्चन। तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों। लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके फॉलो कर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर मैं करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ बनाता हूँ, बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। और वीडियो जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर किया करें दोस्तों। मैं इतनी मेहनत करता हूँ, पाँच से छः घंटे की मेहनत, लेकिन आप लोग शेयर नहीं करते, व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, ठीक है। तो प्लीज़ मेहनत को सार्थक रूप जरूर दीजिए सभी की हेल्प करने के लिए और चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो लाइक ज़रूर किया करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। हाल ही में किसे भारत का नया सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, हाल ही में भारत का नया सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया तुषार मेहता को। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आगामी एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा। तो आपको बता दें कि अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता को भारत का नया सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल इससे पहले थे ये, अब इनको नियुक्त किया जाएगा सॉलिसिटर जनरल, ठीक है। तीस जून दो हज़ार बीस तक इनका कार्यकाल रहेगा और वर्तमान में जो ये तुषार मेहता हैं अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के रूप में कार्य कर रहे हैं, ठीक है। आपको बता दें कि तत्कालीन सॉलिसिटर जनरल जो थे रणजीत कुमार के इस्तीफे के बाद से यह पद रिक्त था। इसके अलावा आपको बता दें कि सॉलिसिटर जनरल अटॉर्नी जनरल के बाद सरकार का दूसरा सर्वोच्च रैंकिंग कानून अधिकारी होता है, ठीक है। और दोस्तों अटॉर्नी जनरल से नीचे भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है सॉलिसिटर जनरल। तीन साल की अवधि के लिए नियुक्ति की जाती है और ये तुषार मेहता नियुक्त किए गए हैं। यहाँ पे अगर बात करें के के वेणुगोपाल की, तो ये वर्तमान में भारत के अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है, ठीक है, यानी महान्यायवादी। अटॉर्नी जनरल को हिंदी में बोलते हैं महान्यायवादी। और भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार तथा भारतीय उच्चतम न्यायालय के सरकार का प्रमुख वकील होता है अटॉर्नी जनरल, ठीक है। और सॉलिसिटर जनरल उससे नीचे का पद होता है, तो ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है सॉलिसिटर जनरल और अटॉर्नी जनरल में। अटॉर्नी जनरल बड़ा होता है, ठीक है, महान्यायवादी, जो कि वर्तमान में के के वेणुगोपाल हैं, ठीक है। और अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करता है भारत का राष्ट्रपति, जो कि वर्तमान में के के वेणुगोपाल हैं। और बात करें अगर यहाँ पे ओ पी रावत की, तो वर्तमान में ओ पी रावत भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ठीक है। मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में ओ पी रावत जी हैं।
और यहाँ पे बात करें अगर रंजन गोगोई की, तो आप सबको पता ही होगा रंजन गोगोई के भी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश chief justice of India C J I बन गए हैं। सी एच क्रम भी आपको याद रखना दोस्तों, छियालीसवें नंबर के हैं, फोर्टी सिक्स सीक्वेंस क्रम याद रखना, अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है। इससे पहले कौन थे? दीपक मिश्रा, न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा थे। अब इन्होंने पदभार ग्रहण कर लिया रंजन गोगोई जी, ठीक है। तो हाल ही में भारत का नया सॉलिसिटर जनरल किसे नियुक्त किया गया है? तुषार मेहता को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है, याद रखना है, ठीक है। चलिए उससे बाद यदि आप रेलवे Group D का आपका एग्जाम है तो एल पब्लिशर द्वारा रिवीजन नोट्स तैयार किए गए, Pdf notes, लिंक के वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। मात्र तीस रुपये की बुक है, आप परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के तीसरे मुख्य सांख्यिकीविद के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के तीसरे मुख्य सांख्यिकीविद के रूप में नियुक्त किया गया है प्रवीण श्रीवास्तव को। ऑप्शन ए करेक्ट है। सरकार ने सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी जो कि अंठावन वर्ष के प्रवीण श्रीवास्तव को भारतीय सांख्यिकी के मुख्य सांख्यिकीविद के रूप में नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि ये प्रवीण श्रीवास्तव का कार्यकाल इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस तक होगा और उनकी नियुक्ति उनके द्वारा पदभार धारण करने की तारीख से प्रभावी होगी, ठीक है। तो भारत के तीसरे मुख्य सांख्यिकीविद के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है प्रवीण श्रीवास्तव। एन के सिंह भारत के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है। और राजीव कुमार, आप सबको बताइए, राजीव कुमार भारत के नीति आयोग के वर्तमान में उपाध्यक्ष हैं, वाइस चेयरमैन, ठीक है। NITI Aayog, NITI Aayog N I T I, National Institution for Transforming India, पदेन अध्यक्ष होता है भारत का प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं। और नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया थे, ठीक है। नियुक्तियों से रिलेटेड तो आपको पक्का चीज़ें याद रखनी है, ये टॉपिक अक्सर पूछा जाता है, आपको नोट कर लेना है, ठीक है। चलिए, तो भारत के तीसरे मुख्य सांख्यिकीविद के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? प्रवीण श्रीवास्तव को। क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, ऑक्सफैम वर्ल्ड असमानता सूचकांक दो हज़ार अठारह में भारत कौन से स्थान पर है? करेक्ट आंसर है option B one forty seventh. देखिए आपको बता दें कि यू के आधारित एक चैरिटी ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने असमानता को कम करने की सूचकांक नामक एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें भारत को एक सौ सत्तावन देशों के बीच में एक सौ सैंतालीसवां स्थान दिया गया है, ठीक है। आपको बता दें कि भारत को एक सौ सत्तावन, आपको बता दिया कि इसमें बढ़ती असमानता के संबंध में एक बहुत ही चिंताजनक स्थिति के रूप में दर्शाई गई है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक सौ सत्तावन देशों में से डेनमार्क अपने उच्च और प्रगतिशील कराधान, उच्च सामाजिक खर्च और श्रमिकों की अच्छी सुरक्षा के आधार पर सूची में सबसे शीर्ष है। तो डेनमार्क इसमें टॉप पर है, ये आपको याद रखना है फर्स्ट नंबर पर। और वहीं बात करें अगर एशियन कंट्रीज़ की तो जापान इसमें ग्यारहवें स्थान पर है, जापान ग्यारहवें स्थान पर है। और ब्रिक्स देशों में चीन इस सूची में एट्टी वन इक्यासीवें नंबर पर है। और बात करें ब्राज़ील की तो ब्राज़ील है थर्टी नाइन्थ उनतालीसवें स्थान पर, और रूस है फिफ्टी नंबर पर, ठीक है, पचासवें नंबर पर रूस है। तो आपको याद रखना है। अगर बात करें दोस्तों टॉप थर्ड की शीर्ष तीन देशों की, तो डेनमार्क फर्स्ट है, सेकंड नंबर पर है जर्मनी, थर्ड नंबर पर है फिनलैंड। ठीक है, तो ये आपको याद रखना दोस्तों तीनों ये। और जितने भी इंडेक्स हैं दोस्तों ये मैं इस पर एक वीडियोस बना चुका हूँ, जस्ट यहाँ पे आई बटन पे भी आपको कार्ड आएगा, आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर इस टॉपिक क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, और बात करें अगर यहाँ पे डेनमार्क की दोस्तों, डेनमार्क टॉप पर है, तो डेनमार्क की जो राजधानी है वो है कोपेनहेग और उत्तरी यूरोप में स्थित एक कंट्री है। इसकी करेंसी है डेनिश क्रोन और पी एम है लार्स लार्स रसमुसेन। ठीक है, वर्तमान पी एम डेनमार्क के। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, युवा ओलंपिक खेल दो हज़ार अठारह में सौरभ चौधरी ने दस मीटर एयर पिस्टल में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीत लिया है गोल्ड मेडल। ठीक है, पिस्टल शूटर सौरभ चौधरी ने अर्जेंटीना में चल रहे युवा ओलंपिक खेलों में दस मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता है। और आपको बता दें कि ब्यूनस आयर्स में सोलह वर्षीय ने फाइनल में अपने करीबी प्रतिद्वंदी से साढ़े सात अधिक अंक के साथ समाप्त किया और यह युवा ओलंपिक खेलों के इतिहास में भारत का तीसरा स्वर्ण पदक है। और ये तीनों ब्यूनस आयर्स में संस्करण में आए हैं। इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि मनु भाकर जो है युवा ओलंपिक में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, इन्होंने दस मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में दो सौ छत्तीस पॉइंट पाँच स्कोर के साथ जीत हासिल की। और वेट लिफ्टर जेरेमी लाललिनुंगा युवा ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं। ठीक है, और पहली महिला भारतीय गोल्ड मेडल जीतने वाली कौन बनी? मनु भाकर। ठीक है, और युवा ओलंपिक खेल अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स में हो रहे हैं। इसका जो शुभंकर है पांडी, ठीक है, शुभंकर इसका मैस्कट है पांडी, ये आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, चलिए अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है दोस्तों ग्यारह अक्टूबर को। ऑप्शन सी राइट। आपको बता दें कि ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस रूप में चिन्हित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस दो हज़ार अठारह का विषय क्या है? With her a skilled girl force. ठीक है, ये थीम है, विषय है with her a skilled girl force. आपको बता दें International day of the girl child eleventh October, इसका उद्देश्य है लड़कियों के सशक्तिकरण को बढ़ावा देना और उनके मानवाधिकारों की पूर्ति के दौरान लड़कियों की ज़रूरतों और चुनौतियों को दूर करना है। यहाँ पे अगर बात करें चौबीस जनवरी की, तो प्रतिवर्ष चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, ठीक है, राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। यहाँ पे आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस और राष्ट्रीय, नेशनल और इंटरनेशनल में आपको ये याद रखना है। तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ग्यारह अक्टूबर को, राष्ट्रीय बालिका दिवस चौबीस जनवरी को। बात करें अगर यहाँ पे अट्ठाईस जनवरी को, प्रतिवर्ष अट्ठाईस जनवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे के रूप में मनाया जाता है। बात करें अगर आठ अक्टूबर की, तो आठ अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो International Day of the Girl Child, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह अक्टूबर को। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तितली क्या है? बहुत चर्चित है ये। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन सी, एक चक्रवाती तूफान है। बंगाल की खाड़ी के पश्चिम मध्य में प्रचंड रूप से धारण करने वाले जो है तो एक चक्रवाती तूफान है तितली, लगभग चौदह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उत्तर की ओर तेजी से बढ़ा है। ठीक है, और आपको बता दें कि चक्रवाती तूफान तितली और भी ज़्यादा विकराल रूप धारण कर सकता है। तो चक्रवाती तूफान है एक तितली, ठीक है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा कब से देश के चौबीस राज्यों और तीन केंद्रशासित प्रदेशों में भारत का पहला राष्ट्रीय पर्यावरण सर्वेक्षण कराए जाने की घोषणा की गई है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी, अप्रैल दो हज़ार उन्नीस। आपको बता दें कि पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा हाल ही में घोषणा की गई कि जनवरी दो हज़ार उन्नीस से देश के चौबीस राज्यों और तीन केंद्रशासित प्रदेशों के पचपन जिलों में भारत का पहला राष्ट्रीय पर्यावरण सर्वेक्षण आयोजित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, निम्नलिखित में से किस यूनिवर्सिटी द्वारा विश्व की पहली बायोइलेक्ट्रिक मेडिसिन विकसित की गई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी। देखिए आपको बता दें कि अमेरिका की North Western University Washington University School of Medicine द्वारा दावा किया गया कि उन्होंने विश्व की पहली बायोइलेक्ट्रिक मेडिसिन विकसित की है। हाल ही में दक्षिण भारतीय राज्यों में आए चक्रवाती तूफान का क्या नाम है? इसका नाम है तितली। इस तरह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए मैं ये, ये भी क्वेश्चन आपके लिए दे दिया हूँ। तो हाल ही में दक्षिण भारतीय राज्यों में आए चक्रवाती तूफान का क्या नाम है? तितली। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, एसिड अटैक पीड़िताओं के लिए चलाए जा रहे किस कैफे को हटाए हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने नौ महीने का वक्त दिया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है Sheroes hang out. Acid attack पीड़िताओं के लिए चलाए जा रहे सिरोज हैंग आउट कैफे को हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने नौ महीने का वक्त दिया है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में I D B I bank का सी ई ओ बनाया गया है? ऑप्शन डी करेक्ट है, राकेश शर्मा को। केनरा बैंक के प्रबंध निदेशक के मुख्य कार्यपालन अधिकारी सेवानिवृत्त हुए राकेश शर्मा को सार्वजनिक क्षेत्र के I D B I bank का प्रबंध निदेशक और सी ई ओ का पदभार संभाल लिया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप के मुताबिक किस वर्ष तक भारत दुनिया का ग्यारहवां सबसे अमीर देश बन जाएगा? ऑप्शन डी, साल दो हज़ार बाईस तक। बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप के मुताबिक भारत दो हज़ार बाईस तक दुनिया का ग्यारहवां सबसे अमीर देश बन जाएगा। आने वाले समय में भारतीयों की संपत्ति काफ़ी तेज़ी से बढ़ने वाली है और यह रिपोर्ट बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप ने जारी की है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एच एस बी सी की सालाना एक्सपैक्ट एक्सप्लोर रिपोर्ट के अनुसार रहने और काम करने के लिए दुनिया का सबसे अच्छा देश कौन सा है और पिछले चार साल से इस सूची में शीर्ष पर है?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिंगापुर। ठीक है, आपको बता दें कि एच एस बी सी की सालाना एक्सपैक्ट एक्सप्लोरर रिपोर्ट के अनुसार रहने और काम करने के लिए दुनिया का सबसे अच्छा देश सिंगापुर है और वह पिछले चार साल से सूची में शीर्ष पर है। इस रिपोर्ट में न्यूजीलैंड दूसरे और जर्मनी तीसरे स्थान पर है। ठीक है, तो सेकंड नंबर पर न्यूजीलैंड, थर्ड पर जर्मनी। अगला क्वेश्चन है, किस अफ्रीकी देश ने देश में चीन के साथ चालीस करोड़ डॉलर की लागत वाले मममाह एयरपोर्ट बनाने का सौदा रद्द कर दिया है? Option B Sierra Leone. अफ्रीकी देश सियरा लियोन ने देश में चीन के साथ चालीस करोड़ डॉलर की लागत वाले मममा एयरपोर्ट बनाने का सौदा रद्द कर दिया है, जिस पर पूर्व राष्ट्रपति अर्नेस्ट बाई कोरोमा ने हस्ताक्षर किए थे। बतौर सरकार वह परियोजना खर्चीली है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार अठारह के मुताबिक सिंगापुर को पछाड़ किस देश का पासपोर्ट दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट बन गया है? तो ये क्वेश्चन रिवीजन के लिए कल मैंने आपको बताया था, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जापान। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से किसने दस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को एशियन पैरा गेम्स के इतिहास में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय तीरंदाज बन गए हैं? Option B Harvinder Singh. Harvinder Singh दस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को एशियन पैरा गेम्स इतिहास में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय तीरंदाज बन गए। उन्होंने यह उपलब्धि singles recover recurve open W two S T स्पर्धा में तीरंदाजी की फाइनल में छः जीरो से हराकर हासिल की है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रिसर्च फर्म ऑक्सफोम द्वारा मंगलवार को जारी रिपोर्ट के अनुसार असमानता दूर करने की प्रतिबद्धता के मामले में एक सौ सत्तावन देशों की सूची में कौन सा देश सैंतालीसवें स्थान पर है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी भारत में पहले बता चुका हूं आपको। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर, युवा ओलंपिक खेलों के इतिहास में भारत के पहले स्वर्ण पदक विजेता कौन बन गए हैं? जेरेमी लाल नीनुका। ठीक है, और अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का क्वेश्चन क्या है, बी पी सी एल किस राज्य में देश का पहला जैव ईंधन संयंत्र स्थापित करेगा? ऑप्शन देख रहे हैं, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। यदि आपने कल की वीडियो देखी तो आपको आंसर पता होगा, नहीं देखी जस्ट यहाँ पे आएगी एंड स्क्रीन में, आप जरूर देख लें। साथ ही यहाँ पे नोबेल पुरस्कार के लिए ट्रिक बना दी है जो आपके एग्जाम जरूर पूछा जाएगा, देख लीजिए। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।